बिहार में मंत्रिमंडल को लेकर मचा घमासान, क्या Pashupati kumar paras मंत्री बनेंगे या फिर पार्टी में जिस प्रकार से अंतरकलह मची हुई है वह चूक जाएंगे, या फिर जो जदयू की ओर से अंदर खाने से समर्थन मिल रही है उसमें कितना सक्सेस हो पाएंगे, इन तमाम बातों को लेकर हम बात करेंगे। इससे पहले बता देते हैं कि आप देख रहे होंगे jhakas bharat और मेरा नाम है रविकांत। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा और फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा। बिहार में जो सियासी घमासान मचा हुआ है, लोक जनशक्ति पार्टी की जो अंतरकलह है वह बिहार से लेकर दिल्ली तक की जो सरगर्मियां हैं उन्हीं के बीच में Pashupati kumar paras को मंत्री बनने की बात थी। तो क्या पशुपति कुमार मंत्री बनेंगे या नहीं बनेंगे? अब ये बातें इसलिए अहम हो जाती है क्योंकि Chirag Paswan ने जो दिल्ली में बैठक की है राष्ट्रीय कार्यकारिणी की, वह अहम हो जाता है। उनका यह दावा है कि Pashupati kumar paras असली लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष नहीं बने हैं। उनका यह भी दावा है कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी के नब्बे सदस्य जो दिल्ली में हैं और तमाम राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष हमारे पास हैं, जो कुछ नहीं पहुंचे हैं उनका भी नाम रामविलास पासवान के बेटे Chirag Paswan जुड़वाते हुए दिल्ली में नजर आ रहे हैं। वह अभी बिहार नहीं आ रहे हैं। उनका कहना है कि हम पूरी तैयारी करके बिहार आएंगे और पाँच तारीख को जो पाँच जुलाई को जो रामविलास पासवान का जन्मदिन है उसी दिन से हाजीपुर से ही, जहां से Pashupati kumar paras सांसद हैं और जहां पर से रामविलास पासवान रिकॉर्ड मतों से जीता करते थे, वहीं से यात्रा निकाल करके अपना समर्थन Chirag Paswan जुटाएंगे और बिहार में एक नया राजनीतिक समीकरण सेट करेंगे। इसलिए भी मंत्रालय Pashupati kumar paras से दूर चली जाती है क्योंकि उनके अध्यक्ष जब वह बने तो उनका कहना था कि एक व्यक्ति एक पद पर रहेगा, मगर उनकी बातों से जिस प्रकार से बातें सवाल और जवाबों में आई उससे वह न केवल मीडिया कर्मी को सहमत कर रहे थे बल्कि बिहार के आम जनता भी उनके प्रति एक तरह से Chirag Paswan के प्रति झुकाव ज़्यादा है, उनके प्रति नहीं है, क्योंकि उनकी जो उम्र अभी है और भविष्य के जो बिहार के लोग नेता खोज रहे हैं लोक जनशक्ति पार्टी में या फिर लोक जनशक्ति पार्टी के रामविलास पासवान से जुड़े हुए लोग, ये साफ दिख रहा है कि Chirag Paswan की ओर राष्ट्रीय कार्यकारिणी की जो दिल्ली में बैठक किए हैं उनकी तरफ झुकाव बन जा रहा है। इस कारण से भी मंत्रालय उनसे दूर चली जा रही है। यह भी कहा जा रहा है कि जदयू से उनको समर्थन मिल रहा है और जो जदयू के दो नेता मंत्र-, मंत्रालय के रेस में चल रहे हैं, हम उसको लेकर अगले भाग में बात करेंगे। मगर अभी Pashupati kumar paras का मंत्री बनना बहुत ही मुश्किल हो जाता है क्योंकि Chirag Paswan अब सीधे तौर पर मूड में आ चुके हैं और सीधे तौर पर अपने चाचा Pashupati kumar paras को चैलेंज करते हुए यह कह रहे हैं कि वह हमने उन्हें पार्टी से निलंबित कर दिया है तो मंत्रालय बनने की बात ही नहीं आती है। मगर वह अध्यक्ष किस हिसाब से लोक जनशक्ति पार्टी के कार्यालय में बने, इस पर भी असंवैधानिक रूप से Chirag Paswan का कहना है या संवैधानिक तरीके से सारा काम को अंजाम दिया गया है। जो चंद लोग उनके साथ हैं वह भी उनका साथ छोड़ देंगे। Chirag Paswan ने यह भी कहा वह लगातार इस बात को कह रहे हैं कि हम शेर के बेटे हैं और Chirag Paswan की बनाई Chirag Paswan के पिताजी की बनाई हुई पार्टी है रामविलास पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी। जो लोग उनके साथ अभी दिख रहे हैं कुछ दिन बाद वह हमारे तरफ दिखेंगे, यह Chirag Paswan का दावा है। अब इसमें कितना सच्चाई होगा, मगर जदयू के नेता आरसीपी सिंह, जदयू के अध्यक्ष आरसीपी सिंह का कहना है कि Chirag Paswan ने इन लोगों को खुश नहीं रखा, तभी उनके चाचा उन्हें पार्टी से निकाल दिए और एक मतलब लोक जनशक्ति पार्टी में ही अलग एक एंगल बना चुके हैं। तो हम इन तमाम खबरों और मुद्दों के साथ आएंगे। यह था Pashupati kumar paras का मंत्रालय बनेंगे या नहीं बनेंगे, इस पर अब संकट गहरा गया है क्योंकि मंत्रिमंडल विस्तार की भी बातें थी, वह कोरोना महामारी के कारण रुका हुआ था। मगर जैसे ही कोरोना महामारी थमी है, या कह सकते हैं कोरोना महामारी में उसकी संख्या में गिरावट आई है, तो Pashupati kumar paras का नाम तेजी से चल रहा है और भी जदयू के दो मंत्रालयों का नाम चल रहा है कि वो दोनों सीनियर ने-, नेता मंत्री बनेंगे। तो आप देखते रहिए jhakas bharat और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा और फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा। कैमरे के पीछे Nitya हैं, मेरा नाम रविकांत हुआ और धन्यवाद।